दोस्तों इस वीडियो में आपका स्वागत है अभी तक हमने पिंकु के साथ कुछ उधारन देखे अब हम पिंकु के साथ आइने में देखे गए चित्र और बिंदू रेखा से जुड़ी कुछ सामान्य गलतियों के बारे में देखेंगे पिंकु अभी तक तुमने इतने सारे चित्र देखे अब मैं तुमसे कुछ और सवाल पूछना चाहता हूँ क्या तुम जवाब दे पाओगे हाँ दादा जी मैं तो आसानी से सारे सवालों के जवाब दे दूँगा ठीक है पिंकु तो ये बताओ कि इस चित्र में हम बिंदू रेखा कहां बनाए कि इसके आधे भाग पर आइने को रखने से हमें पूरा चित्र नजर आए दादा जी इस चित्र में हम बिंदू रेखा को इस प्रकार से बना सकते हैं अच्छा पिंकु अब जरा आइने को इसी स्थान पर रख कर देखो तो क्या बनता है दादा जी ये तो कुछ अजीब सा बन गया जब मैंने आइने का मुख दाइन और रखा तो ऐसा चित्र बना और जब बाइन और मुख किया तब ऐसा बन गया ऐसा क्यों हुआ दादा जी? क्योंकि पिंकु तुमने गलत बिंदू रेखा बनाई थी सही बिंदू रेखा कुछ ऐसी दिखेगी ये लो पिंकु अब तुम इसे आइने में देखो हाँ दादा जी अब तो ये दो बराबर आदे आदे भागों में बढ़ गया है पिंकु इस बात का हमेशा ध्यान रखना कि हर चित्र के लिए अलग-अलग बिंदू रेखा होती है पिंकु इस कार्टून को देखो अब आइने को ऐसी जगा रखो कि इस कार्टून के दोनों हाथ इस तरह से उपर हो जाएं आप चाहें तो वीडियो को यहां रोग कर सोच सकते हैं दादा जी ये कार्टून तो बहुत मज़ेदार है पर इसके दोनों हाथ उपर कैसे हो सकते हैं इसका तो एक हाथ उपर और एक हाथ नीचे है पिंकु ध्यान से देखो यदि तुम आइने को इस रेखा पर रख दो और आइने का मुख बाई तरफ करो तो तुम्हें ऐसा चित्रप्राप्थ होगा मैं एक बार आइने को इस तरह से रख कर देखता हूँ दादा जी इसके दोनों हाथ उपर हो गये पिंकु अब क्या तुम इसके दोनों हाथों को इस प्रकार से नीचे कर सकते हो हाँ दादा जी इस बार सिर्फ आइने का मुख बाई और कर देना है और ऐसा चित्र दिख जाएगा प्यारे बच्चों अब तक आपने देखा कि शीशे के सामने चित्र कैसे पलट जाते हैं और ये भी जाना कि बिंदु रेखा हमेशा सीधी वर्टिकल रेखा नहीं होती ये रेखा आड़ी होरिजॉंटल भी हो सकती है अब आप इन चित्रों को देखिए और बताईए कि आईने को इस चित्र में कहां रखा जाए कि दिये गए चित्र दिख जाएं अब तक आपने देखा कि आईने का मुख बदलने से कैसे चित्र बदल जाते हैं और सही बिंदु रेखा पहचानना भी सीखा आशा करते हैं कि पिंको की गलतियों से आपने बहुत कुछ सीखा और अब आप इस विशे के बारे में अच्छे से जान चुके हैं इसी के साथ ये वीडियो यही समाप्त होती है धन्यवाद